Hi guys, welcome to PLC. आपके स्क्रीन पर बेल्ट्रॉन का एक क्वेश्चन पेपर दिख रहा होगा। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है। डीयू का एग्ज़ाम 2019 में हुआ था दिसंबर के मंथ में, उसी मंथ का ये क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो कैंडिडेट एग्ज़ाम दिया था उसका नाम, उसका आईडी, जो भी वो रजिस्ट्रेशन कराया था उसका आईडी, यहाँ पे कौन से डेट में एग्ज़ाम हुआ था उस एग्ज़ाम का डेट दिख रहा है, सेंटर भी जो जिस सेंटर पे ये एग्ज़ाम हुआ था उस सेंटर का नाम भी आपको दिख रहा है, टाइम वगैरह सब कुछ दिख रहा है। ये डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो एग्ज़ाम हुआ था उसका ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है। ये ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर है, मतलब कि ये एकदम ओरिजिनल है। हम लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन पेपर को डील करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन की संख्या 60 है, 60 है, तो 60 क्वेश्चन को डील करने में बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। हम इसको थोड़ा सा अलग तरीके से डील करेंगे। करेंगे क्या, आपको पता होगा कि बेल्ट्रॉन द्वारा जो एग्ज़ाम लिया जाता है उसमें केवल कंप्यूटर साइंस से क्वेश्चन आते हैं। तो इसमें जो 60 क्वेश्चन है वो पूरा का पूरा कंप्यूटर साइंस है। तो कंप्यूटर साइंस में भी अलग-अलग सेक्टर से पूछा जाता है, जैसे कि एम एस ऑफिस। तो हम लोग क्या करेंगे, एम एस ऑफिस का एक software M S Word, Microsoft Word, केवल उसका, उसके क्वेश्चन को इस वीडियो में हम डील करेंगे। फिर इसके बाद नेक्स्ट हम वीडियो देंगे, उसमें एम एस एक्सेल को सोल्व करेंगे और उसके बाद जो वीडियो आएगा उसमें पावर पॉइंट को हम डील करेंगे। फिर उसके बाद जो भी फंडामेंटल का क्वेश्चन है वो फंडामेंटल जो टॉपिक है उसका हम अलग से डील करेंगे। तो इससे क्या होगा कि आपके लिए भी थोड़ा सा सहूलियत हो जाएगा। आपको एक बार में एक ही सब्जेक्ट पर फोकस करना होगा, एक ही सॉफ्टवेयर पर फोकस करना होगा और आप क्वेश्चन को देख के और फिर उसी क्वेश्चन के अनुसार आप खुद से प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। चलिए, जो भी था इसका डिटेल वगैरह जो हमको समझाना था कि क्या दिख रहा है यहाँ टेबुलर फॉर्म में कौन सा इन्फॉर्मेशन दिख रहा है, ये इन्फॉर्मेशन हम आपको समझा दिए। जो, जो भी कैंडिडेट है उसको जो मार्क्स आया था यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 34 मार्क्स था। आपको पता होना चाहिए 50% मार्क्स अगर आप ला देते हैं तो आप पास हो जाते हैं। तो ये जो भी कैंडिडेट है वो ऑलरेडी पास हो चुका है और ये कहीं ना कहीं अब जॉब कर रहा होगा। ठीक है, तो आइए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन को डील करना शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन ही है एक्सेल का। तो जो भी एक्सेल का क्वेश्चन होगा उसको हम छोड़ेंगे। कहने का मतलब है जो भी MS word का क्वेश्चन होगा बस उसी को डील करेंगे, बाकी क्वेश्चन को छोड़ेंगे नेक्स्ट टाइम के लिए, मतलब दूसरे वीडियो के लिए। चलिए, तो फिर हम लोग केवल ढूंढते हैं कौन सा क्वेश्चन, MS word का। देखिए ये जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है 4 नंबर क्वेश्चन, ये MS word का क्वेश्चन है। ठीक है, लिख रहा है क्या, Mail merge प्रक्रिया में शामिल डॉक्यूमेंट कौन से हैं। Mail merge का एक, एक Mail merge इसमें एक ऑप्शन होता है, वो काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन है। ये Mail merge जो टॉपिक है ना, ये अपने आप में बहुत वीवीआई टॉपिक है। आप इसको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा Mail merge टॉपिक को।
Mail merge से बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, तो Mail merge को हम थोड़ा अच्छे से आपको समझा देते हैं, थोड़ा सा टाइम लेके। यहाँ पे तो खैर आंसर आपको सामने दिख रहा होगा, जो ग्रीन कलर से है वो आपका सही आंसर है। तो इसमें क्या लिख रहा है, डाटा स्रोत, इसको इंग्लिश में लिखा जाता है डाटा सोर्स, ठीक है। डाटा सोर्स एंड डाटा स्रोत और मर्ज किया गया डॉक्यूमेंट। मतलब Mail merge की जो प्रक्रिया होती है उसमें दो चीज़ इंपॉर्टेंट होते हैं, दो डॉक्यूमेंट। एक तो डाटा सोर्स, ये अपने आप में एक डॉक्यूमेंट ही होता है, एक फाइल ही होता है, और मर्ज किया गया डॉक्यूमेंट। तो ये भी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, इसको समझाने के लिए हम आपको लेके चलते हैं MS word में। तो देखिए अभी हम लोग कहाँ आ गए हैं, MS word में। ये जो भी आपको दिख रहा है वह MS word 2016 वर्जन है, आपको 2016 वर्जन ही पढ़ना है। तो देखिए Mail merge, यहाँ पे एक टैब दिख रहा होगा, मेलिंग टैब। मेलिंग टैब के द्वारा ही Mail merge किया जाता है। देखिए बहुत सारे लोगों के साथ क्या होता है कि वो काम कर लेते हैं कंप्यूटर में, लेकिन उनको पता नहीं होता है कि कौन से स्टेप को उन्होंने फॉलो किया, पहले कहाँ गए फिर उसके बाद कहाँ गए, ये सब पूरा स्टेप उनको पता नहीं होता है। इसीलिए जानकारी रहते हुए भी वो एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाते हैं। अब से आप कोई भी कंप्यूटर में काम कीजिएगा तो एकदम हर स्टेप को थोड़ा सा गौर कीजिएगा कि पहले हम कहाँ जा रहे हैं, फिर हम कहाँ जा रहे हैं, कौन से ऑप्शन को क्लिक कर रहे हैं, उस ऑप्शन का नाम क्या है। आइकॉन पे फोकस नहीं करना है, नाम से मतलब रखिए, क्योंकि आप रिटन एग्जाम देने जा रहे हैं, आपको नाम पता होगा तभी ऑप्शन क्लिक हो पाएगा। तो आइए हम Mail merge आपको थोड़ा सा करके बताते हैं। देखिए जब आपको Mail merge करना होगा तो आपके पास एक लेटर होना चाहिए। देखिए क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन पे हम आते हैं। क्वेश्चन में क्या करा है, Mail merge प्रक्रिया में शामिल डॉक्यूमेंट कौन सा है। तो एक है डाटा स्रोत और दूसरा है मर्ज किया मर्ज किया गया डॉक्यूमेंट। तो अब आ जाइए, ये आपका हो गया मर्ज किया हुआ डॉक्यूमेंट। और डाटा स्रोत किसे बोलते हैं, तो यहाँ से सिलेक्ट रेसिपिएंट, आपको सिलेक्ट रेसिपिएंट में जाना होगा। पहले से आप एक डाटाबेस बना के रखे होंगे, जैसे कि हम यहाँ यूज कर रहे हैं यूज एंड एग्जिस्टिंग लिस्ट। तो देखिए यहाँ पे ऊपर में लिख रहा है, यहाँ पे देखिए गौर कीजिए जहाँ मेरा माउस पॉइंटर है, यहाँ पे लिख रहा है माई डाटा सोर्स। इसी डाटा सोर्स को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, डाटा स्रोत। तो डाटा सोर्स में आपका पहले से एम्प्लॉय का लिस्ट होगा, बहुत सारे लोगों का डाटा होगा, तो आप उसको पहले से बना के रखे होंगे, उसको बस आप यूज कर लीजिएगा। तो देखिए हमने बस उस पर क्लिक कर दिया, अब वो सारा लिस्ट अब आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो कैसे ऐड किया जाता है, उसके लिए आपको इंसर्ट मर्ज फील्ड करना होगा। इंसर्ट मर्ज फील्ड करके आप सबको ऐड कर सकते हैं। ये पूरा का पूरा एक बहुत लंबा प्रोसेस है, एक अलग से वीडियो हम ला देंगे Mail merge के लिए, एकदम अलग से हम वीडियो देंगे आपको, ताकि आप शुरू से लास्ट तक Mail merge को अच्छे से समझ लीजिए। अभी बस हम क्वेश्चन को डील कर रहे हैं तो हर एक क्वेश्चन पे डीपली हम नहीं जा सकते हैं, बस उतना बता सकते हैं ताकि आपको थोड़ा रेफरेंस मिल जाए, रटने में आपको आसानी हो।
तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये भी MS word से क्वेश्चन है, यहाँ पे लिख रहा है MS word में किसी संख्या की पावर कैसे दिखाते हैं। किसी संख्या का पावर दिखाना हो तो उसके लिए सुपर स्क्रिप्ट का यूज करते हैं। तो ये क्या होता है, ये इस चीज़ को दिखाया जाता है। जैसे कि हमने यहाँ थोड़ा नीचे आया, ये आपको कुछ इस तरह से लिखा हुआ है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला आप पढ़े होंगे मैथ में। तो अभी तो आपको होल स्क्वायर दिख नहीं रहा है ना, A square plus B square दिख नहीं रहा है। तो जैसे ए स्क्वायर बनाना है तो बस किसको बनाना है, टू को ऊपर ले जाना है, तो टू को सेलेक्ट कीजिए और कहाँ जाना है, देखिए होम में जाना है। कहाँ जाना है, होम में। होम टैब के अंदर यहाँ पे है सुपर स्क्रिप्ट, देखिए ये रहा सुपर स्क्रिप्ट। थोड़ा सा हम आपको जूम कर देते हैं। देखिए ये सुपर स्क्रिप्ट आपका कहाँ है, यहाँ पे है। आपको थोड़ा सा देखने के लिए दिख रहा होगा कि ए स्क्वायर की तरह लिखा हुआ है। थोड़ा देर आप यहाँ पे कर्सर को रोक के रखिएगा ना, माउस पॉइंटर को, तो इसका नाम भी दिख जाएगा। चलिए तो हम इसको कर देते हैं। तो जैसे हमने क्लिक किया, देखिए यहाँ पे पावर हो गया, पावर हो गया ना। तो यही क्वेश्चन था। आ जाइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, इन एम, यहाँ पे लिख रहा है in Windows XP how to start M S Word program. M S Word program को आप कैसे ओपन करते हैं, तो एक्सपी का बात कर रहा है। देखिए एक्सपी में ओपन करने का ये कंप्लीट प्रोसेस था। पहले आपका कहाँ जाना है, स्टार्ट, फिर ऑल प्रोग्राम, फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, फिर MS word को क्लिक कीजिएगा, तब ये खुलता है पूरा एकदम प्रोसेस। ये शुरू में ही पढ़ाया था हर स्टूडेंट को, जब आप छोटा मोटा कोर्स कीजिएगा D C I D C, तो इसी तरह से खोलने का तरीका सिखाया जाता है। हाँ, लेकिन अगर क्वेश्चन चेंज कर दे, बोले कि विंडोज़ एक्सपी में नहीं विंडोज़ 10 में कैसे खोलते हैं, तो आपको पता होना चाहिए विंडोज़ 10 में आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे कोई ऑल प्रोग्राम नाम का कोई ऑप्शन ही नहीं आएगा। डायरेक्ट स्टार्ट पर क्लिक करना है और एम एस ऑफिस को ढूंढ लेना है, मतलब बीच का एक स्टेप आपका गायब हो जाता है। तो ये सब चीज़ प्रैक्टिकल नॉलेज है, आपको रखना होगा। ये एक्सेल का क्वेश्चन है, इसको स्किप कीजिए। पावर पॉइंट का है, इसको भी स्किप करते हैं। आगे हम सब क्वेश्चन को स्किप करते हैं। यहाँ पे आगे, यहाँ पे दस नंबर क्वेश्चन जो है MS word का है। तो ये ये बोल रहा है कि आ, सेव करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की है, तो कंट्रोल एस, ये सबको पता होना चाहिए। देखिए जो भी शॉर्टकट कीज है उसको आपको रटना होगा, ठीक है, उसको एकदम रट जाना होगा। शॉर्टकट की बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम एकदम धड़ल्ले से एक सेकेंड में आपको एक नंबर मिल जाता है शॉर्टकट की अगर याद है तो। अब आ जाइए आगे, आगे बढ़ते हैं। देखिए ये लिखा हुआ है MS word 2016, मतलब 2016 वर्जन है उसकी बात कर रहा है। कह रहा है कि एक मर्ज फील्ड को इंसर्ट करने के लिए प्रयुक्त शॉर्टकट कुंजियाँ क्या है, मतलब शॉर्टकट की के द्वारा मर्ज फील्ड को इंसर्ट करना, ये भी Mail merge का ही एक चीज़ है। तो आइए करके देखते हैं क्या कर रहा है। अल्ट शिफ्ट एफ, इसका क्या है, अल्ट शिफ्ट एफ, ये है शॉर्टकट की। हम करके देखते हैं कि ये काम करता है कि नहीं। तो हम चलते हैं अपने MS word में, यहाँ पे एक फील्ड को हमको इंसर्ट करना है। तो हालांकि Mail merge के लिए कंप्लीट एक वीडियो देंगे हम, लेकिन फिर भी जो शॉर्टकट की हम बता देते हैं। क्या कर रहा है कि अल्ट शिफ्ट और एफ, अल्ट शिफ्ट और एफ। देखिए हमने प्रेस किया, यहाँ पे आ गया insert merge field dialog box. अब जो मर्ज करना है मर्ज आप करते रहिए। देखिए एक मर्ज हो गया, तो शॉर्टकट की काम कर रहा है। तो इसी तरह से ये काफ़ी हार्ड क्वेश्चन था, ये बहुत सारे लोगों को इतना लंबा लंबा शॉर्टकट की याद नहीं रहता है, फिर भी आप कोशिश कीजिएगा याद करने के लिए। ये भी MS word का क्वेश्चन है। देखिए शॉर्टकट की एकदम आसान सा क्वेश्चन है कि इटालिक करना हो, किसी टेक्स्ट को इटालिक करना हो तो क्या कीजिएगा, तो कंट्रोल आई। ये सब आप लोग कर लीजिएगा, बहुत छोटा छोटा क्वेश्चन है। ये MS ऑफिस का क्वेश्चन है। MS ऑफिस जब बोलेगा तो समझ जाइए कि, कि वो MS word में भी काम करेगा, एक्सेल में भी काम करेगा, पावर पॉइंट में भी काम करेगा। तो यहाँ पे कह रहा है कि पेस्ट करने के लिए कौन सा शॉर्टकट किया, तो कंट्रोल we, copy करने के लिए कंट्रोल सी, ये सारा शॉर्टकट की याद कर लीजिए। MS word में पूरे डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने के लिए शॉर्टकट की कंट्रोल ए, एकदम इजी सा क्वेश्चन है। केवल हम लोग MS word को टारगेट कर रहे हैं अभी इस वीडियो में, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में MS एक्सेल को टारगेट करेंगे। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, अपना MS word कहाँ है। देखिए ये सब MS एक्सेल है, ये भी MS एक्सेल है। यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन MS word से रिलेटेड है, ठीक है। जब आपको कहीं कुछ टाइप करना होगा टेक्स्ट, ये क्या लिख रहा है, when you move the mouse around in the typing area, किसी भी टाइपिंग एरिया में जब आप माउस को मूव करते हैं तो वो आई के शेप में बन जाता है। देखिए अभी भी मेरा आइकॉन किस शेप में है, आई के शेप में, क्योंकि यहाँ पे टाइपिंग किया हुआ जो डाटा है वहाँ पे हम ले जा रहे हैं, तो जहाँ टाइपिंग एरिया में जाएगा आपका माउस पॉइंटर तो आई के शेप में बन जाएगा। यही तो क्वेश्चन है, आई बीम इसको बोलते हैं, ठीक है। देखिए ये MS word का क्वेश्चन है। देखिए देख रहे हैं शॉर्टकट की कितना आ रहा है, बहुत शॉर्टकट की पूछता है। अगर शॉर्टकट की याद है, शॉर्टकट की याद है और थोड़ा बहुत अगर नॉलेज रखते हैं प्रैक्टिकल, तो आप क्रैक कर जाइए एग्जाम। क्या रहा है, स्पेलिंग ग्रामर चेक करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की है, एफ सेवन। आप देखना चाहते हैं तो इस पर जाइए और एफ सेवन प्रेस कीजिए, देखिए क्या खुल के आता है। देखिए यहाँ पे स्पेलिंग एंड ग्रामर साइड में खुल के आ गया ना। तो ये थोड़ा सा 2016 में ऐसे खुल के आता है, 2007 में थोड़ा सा अलग तरीके से खुल के आता है, ठीक है। चलिए फिर से आते हैं क्वेश्चन पे।
तो ये एक्सेल का है। यहाँ पे देखिए ये, ये MS word का ही क्वेश्चन है। कह रहा है कि दोनों रूलर देखने के लिए आपको डैश में होना चाहिए। ये व्यू का क्वेश्चन, मतलब कौन से व्यू में आप रहिएगा कि दोनों रूलर दिखेगा। तो रूलर किसे बोलते हैं, आ जाइए, देखिए इसको बोलते हैं रूलर। यहाँ पे, जहाँ पे हम अभी अपने माउस पॉइंटर को घुमा रहे हैं, इसको बोलते हैं रूलर, ठीक है। अब आ जाइए इस साइड में देखिए, इसको भी बोलते हैं रूलर। तो इसको बोलते हैं वर्टिकल रूलर और इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल रूलर। तो ये दोनों आपको कहाँ दिखेगा, प्रिंट लेआउट में। देखिए अभी व्यू में गए हम, यहाँ पे प्रिंट लेआउट है इसीलिए दिख रहा है। यहाँ पे कर लीजिएगा रीडिंग मोड तो ये गायब हो जाएगा। ये गायब हो गया ना। चलिए अब इससे हम बाहर निकलते हैं। चलिए बाहर निकल गए। फिर आगे बढ़ते हैं, फिर ढूंढते हैं अपना MS word का क्वेश्चन। देखिए मेरे पास इन सब का ऑलरेडी टाइप किया हुआ अलग-अलग मटेरियल है। हम चाहते हैं तो केवल MS word का क्वेश्चन ही अलग से आपको केवल अलग से केवल MS word का ही क्वेश्चन निकाल कर आपके लिए रख देते सामने, लेकिन आपको ओरिजिनल क्वेश्चन दिखाना था कि ओरिजिनल क्वेश्चन कैसे देखने में होता है। तो देख लीजिए पीडीएफ है कैसे दिख रहा है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये 38 नंबर का जो क्वेश्चन है ये भी शॉर्टकट की से रिलेटेड है। बोल्ड करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की यूज किया जाता है, तो कंट्रोल बी। एकदम आसान सा क्वेश्चन है। ये एक्सेल का क्वेश्चन है, इसको छोड़िए, ये भी एक्सेल है। अच्छा MS word, कितना MS word से शॉर्टकट की पूछा है, तो जिसको क्वेश्चन मिला होगा वो तो एकदम हँसते खेलते निकल गया होगा। अंडरलाइन के लिए शॉर्टकट की, देखिए बोल्ड के लिए पूछ दिया, इटैलिक के लिए पूछ दिया, अंडरलाइन के लिए भी पूछ दिया, एकदम आसान आसान सा क्वेश्चन पूछा है। कंट्रोल you कीजिएगा तो वो इटैलिक हो जाएगा। MS word 2016 से क्वेश्चन है। यहाँ पे कह रहा है कि the grouping of object functionality is present in dash menu. Object को ग्रुप करने वाला फीचर कौन से मेनू में होता है? देखिए एकदम यूजर इंटरफेस से क्वेश्चन है। अगर आप गौर से देखे होंगे ना स्क्रीन को तो आप बता दीजिएगा। चलिए हम लोग चलते हैं। देखिए ये रहा आपका आ, पूरा MS word का विंडो, ठीक है। MS word का विंडो है। हर एक टैब को क्लिक करते हैं तो उससे रिलेटेड फीचर सामने आ जाता है। इंसर्ट टैब पे क्लिक किया तो इंसर्ट से रिलेटेड फीचर सामने आ गया। तो देखिए इंसर्ट ये जो टैब है इसमें भी देखिए यहाँ पे आ, यहाँ पे ऑब्जेक्ट नाम का है, लेकिन ग्रुपिंग करने के लिए नहीं है, ठीक है। आप लेआउट में आइएगा तो देखिए यहाँ पे ग्रुपिंग के लिए, यहाँ पे ग्रुपिंग के लिए अभी हाईलाइट नहीं है। जब आप स्क्रीन पे ऑब्जेक्ट लाइएगा तो खुद से हाईलाइट हो जाएगा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे है लेकिन वो हाईलाइट नहीं है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा है कि ये ग्रुप नाम का जो फीचर है, ये जो ग्रुप नाम का फीचर है, ये फीचर कौन से मेनू के अंदर है? तो आप देख लिए ना कौन से मेनू के अंदर है, ये लेआउट मेनू के अंदर है।
देखिए ये MS word का क्वेश्चन है, ये भी डायरेक्ट यूजर इंटरफेस से क्वेश्चन है, मतलब डायरेक्ट स्क्रीन को अगर अच्छे से देखे हैं तो बन जाएगा। कह रहा है कि ऑटो शेप, ऑटो शेप कौन से मेनू में अवेलेबल है। देखिए कैसे पूछ रहा है, अंडर which tab, tab बोले या मेनू बोले आप समझ लीजिएगा एक ही चीज़ की बात कर रहा है। Under which tab auto shape is available on the ribbon. Ribbon पे ऑटो शेप दिखता है लेकिन वो किस टैब के अंदर होता है। तो देखिए इंसर्ट टैब लिख रहा है, आज ये इस चीज़ को दिखा देते हैं। देखिए रिबन किसको बोलते हैं, पहले इस चीज़ को समझ लीजिए। रिबन बोलते हैं ये जो चौड़ा वाला पट्टी जो दिख रहा है आपको, ये वाला एरिया को क्या बोलते हैं, रिबन। ठीक है, ये वाला जो एरिया है उसको बोलते हैं रिबन। देखिएगा अब आपको दिखा रहे हैं, किसी भी टैब पे क्लिक कीजिएगा तो उस टैब का अंदर जितना भी फीचर है उस टैब के अंदर वो सब रिबन पे बिखर जाता है। तो जो अभी हम इंसर्ट टैब पे क्लिक किए तो देखिए इसी के अंदर यहाँ पे शेप नाम का आ, जो भी फीचर है ये आपको दिख रहा है। तो इसको ऑटो शेप भी बोलते हैं, शेप भी बोलते हैं। ठीक है, आप, आप चले जाइएगा पुराने वाले वर्जन में तो इसको ऑटो शेप बोलते हैं। ठीक है, तो उतना थोड़ा सा आपको समझना होगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो यहाँ पे लिखा है ऑटो शेप और शेप एक ही चीज़ है। अगर दो हज़ार, 2003 वाले वर्जन देखिएगा वहाँ पे इसका नाम है ऑटो शेप। ठीक है, इसी फीचर का नाम है ऑटो शेप। तो लगभग सारा वर्जन थोड़ा बहुत आपको जानकारी होना चाहिए। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए ये भी MS word का क्वेश्चन है, करेक्ट under which tab smart art, smart art भी इंसर्ट टैब के अंदर रहता है। चलिए हम दिखा देते हैं। देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन कितना आसान क्वेश्चन है। देखिए ये हो गया आपका स्मार्ट आर्ट, कहाँ गया, कहाँ गया है स्मार्ट आर्ट, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ये रहा है स्मार्ट आर्ट। ठीक है, ये स्मार्ट आर्ट है, कहाँ है, इंसर्ट टैब के अंदर। चलिए फिर से क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि how to create a table into M S Word. M S Word में क्रिएट अब टेबल को कैसे क्रिएट कीजिएगा, तो देखिए पूरा स्टेप लिखा है। इसीलिए हम बार बार बोल रहे हैं कि अगर कोई भी काम अगर आप कर रहे हैं, इसके बाद से जब आप कंप्यूटर तो हर कोई लगभग चलाता ही है, लेकिन उस ऑप्शन का नाम याद नहीं रखता है। तो कोई भी काम आप कर रहे हैं ना तो एकदम डायरेक्ट उस ऑप्शन को याद करते हुए चलिए। जैसे कि आपको टेबल बनाना है तो आपको इंसर्ट में जाना है, फिर टेबल पे जाना है। जैसे टेबल पे क्लिक कीजिएगा तो फिर इंसर्ट टेबल पे जाना है, फिर इंसर्ट टेबल में जाकर यहाँ पे रो एंड कॉलम की संख्या देकर ओके करना है। तो इन सारे स्टेप को ही लिख दिया है आपके क्वेश्चन के आंसर में। अगर आपको अच्छे से ये सारा चीज़ याद है तो आप दो नंबर ऑप्शन को क्लिक कर लीजिएगा। तो ये जिसका भी क्वेश्चन है ये, ये दो नंबर ऑप्शन को क्लिक किया है, इसको एक मार्क्स मिल गया है।
देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि शॉर्टकट की, डॉक्यूमेंट को रीनेम करने के लिए शॉर्टकट की क्या है, तो एफ टू। ये एक्सेल का क्वेश्चन है। चलिए ये हो गया कंप्लीट। हम लोगों ने क्या किया कि ये जो भी एक क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन की संख्या 60 है। ये जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है बेल्ट्रॉन का, इसमें टोटल नंबर क्वेश्चन कितना है 60। उसमें से हमने केवल किसको सेलेक्ट किया, किसको डील किया, केवल MS word को। तो ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम इसी क्वेश्चन पेपर का केवल एम एस एक्सेल का वीडियो डालेंगे। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, अगर ये समझाने का तरीका आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट में कमेंट कीजिएगा। कुछ बदलाव अगर चाहते हैं तो वो सुझाव भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।